हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों ये वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, अगर आप सागवान की लकड़ी की window बनाने की सोच रहे हैं तो उसमें आपका कितना खर्चा आ जाएगा, जो आपके पल्ले बनाए जाते हैं जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, इनको बनाते समय या ख़रीदते समय क्या बातें हमें ध्यान में रखनी होती हैं, और अक्सर साइट पे जब भी या मार्केट में आप ख़रीदते हैं तो आपसे किन बातों को छुपाया जाता है, और जो पहली बार घर बना रहे हैं या पहली बार लकड़ी का काम करवा रहे हैं अपने घर में, उनको ये बातें पता होती ही नहीं है। तो जैसे कि सामने आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एक window जो है वो कंप्लीट डिज़ाइन आपको बना हुआ दिखाई दे रहा है। ये डिज़ाइन के बारे में बात करें तो एक अच्छा डिज़ाइन मुझे लगता है आपका जो देख रहे हैं, इसको चाहें तो आप यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली हमें ध्यान के रखता है इन पल्लों में, तो जो पल्ले आप देख रहे हैं, जो जो हमारी window एक खुलती है अंदर की साइड और बाहर की साइड, तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो सबसे पहले जो इनकी कॉस्ट वेरी करती है ना, वो इन चीज़ पे करती है जो इसकी चौड़ाई होती है। ये जो चौड़ाई रखते हैं, ये चौड़ाई आपकी तीन इंची से कम नहीं होनी चाहिए। क्या होता है कि कुछ लोग ये दो इंची सवा दो इंची रखते हैं, जिसमें लकड़ी इनकी कम लगती है और जो कॉस्ट होती है हम वो पूरी पे करते हैं। तो आपको ये हो गया। और इसकी एक मोटाई भी होती है, ठीक है। अगर आप उसको खोलोगे तो साइड से आपको दिखेगा वर्टिकली मोटाई, तो वो आपकी एक से सवा इंची के बीच में होनी चाहिए, इससे कम नहीं होनी चाहिए। बीच में आप जो देख रहे हैं यहाँ पे मोल्डिंग के तौर पर सपोर्ट दिया गया है, ताकि जो ग्लास लगाया गया है window में वो उसको सपोर्ट मिल सके, क्योंकि अक्सर आपने देखा है जब window को खोलते हैं तो वो झटके से क्या होता है कि वो टूट जाती है शीशा वगैरह। अब यहाँ पर जो मैं कॉस्ट की बात कर लेता हूँ, क्योंकि जो window frame होती है, चौखट जो होती है, उसकी रनिंग फिट में नपाई होती है, यानी जो आप देख रहे हैं वो आपका सागवान की लकड़ी तीन सौ रुपये रनिंग फिट के हिसाब से मिल जाएगी, ठीक है। आपको विद मटेरियल आपका जो ठेकेदार होगा वो करके दे देगा। बाकी अब बात करते हैं पल्लों की, तो ये जो पल्ले होते हैं ये आपके साढ़े तीन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से, ये स्क्वायर फीट में नपते हैं, वो रनिंग फिट में नपती है। अब ये जो साढ़े तीन सौ रुपये स्क्वायर फीट है ये सागवान की लकड़ी है। अब यहीं पर अगर लकड़ी आपकी शीशम की है तो वो तीन सौ रुपये में आपको ठेकेदार करके दे देगा, या जो भी आपका वुडन वर्क करने वाला मिस्त्री होगा वो दे देगा विद मटेरियल में। तो यहाँ पे हो गया आपका सागवान की लकड़ी का। अभी यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, ये तो हमारा सिर्फ रह गया, आपको वो तैयार करके देगा, लेकिन इसमें पॉलिश नहीं होगी। तो पॉलिश की बात करें तो पॉलिश भी कई तरह के होते हैं, बट अगर मैं पॉलिश की एक, एक एवरेज रुपये बताऊँ तो पचास से साठ रुपये के बीच में आपको पॉलिश भी करके दे देगा। एक नेचुरल जो होता है वो चालीस से पचास रुपये, और डेको होता है तो वो पचास रुपये से साठ रुपये के आसपास हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं। तो अब यहाँ पे एक चीज़ और होती है कि हमने ये तो जान लिया, लेकिन जो हमारी इसकी एसेसरी होती है, यानी कि जो कब्जे होते हैं, हैंडल होते हैं, वो आपको अलग से लेने पड़ेंगे, उसका अलग से पे करना पड़ेगा, चाहे भले ही ठेकेदार आपको लगा के दे दे। तो अब क्या होगा कि वो आपका जो कब्जे रहते हैं, एक कब्जा अगर एसएस की बात करें तो पचास से साठ रुपये के बीच में मिल जाएगा। वो देखो डिपेंड करता है आप किस कंपनी का ले रहे हैं या कुछ बहुत हाई क्वालिटी में ले रहे हैं, तो वो आपका फिर भी मैं मानता हूँ कि पचास साठ रुपये का हो जाएगा। और हैंडल की बात करें तो सौ सौ सवा सौ रुपये के आसपास आपका एक पड़ेगा। तो यानी कि अगर मान लो कितने भी साइज़ की आपकी कोई window है तो उसको आप जो फ्रेम चौखट चौखट आएगी उसको रनिंग फिट में नापेंगे, साढ़े तीन सौ के हिसाब से सागवान की लकड़ी है तो। और जो आपकी ये इस तरह के जो पल्ले हैं वो लगाते हैं तो आप उसको साढ़े तीन सौ रुपये के स्क्वायर फीट के हिसाब से नापेंगे। तो जो भी आपका window का साइज़ है, देखो हर किसी की window का साइज़ एक अलग हो सकता है, तो उससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा आपकी कोई भी window का साइज़ है तो उससे आप एक जो कॉस्ट है वो निकाल पाएंगे। ये कॉस्ट देखो वेरी कर सकती है कहीं एरिया में, किसी के सिटी में, तो बट यहाँ पे जो भी मैंने कॉस्ट पकड़ी है ये एकदम कहे तो हो सकता है इससे कमी आपके एरिया में लग रही हो और हो सकता है इससे थोड़ी ज़्यादा हो, तो उस चीज़ को ना समझे, बस मेरा एक आइडिया था कि आपको लमसम बताने का। बाकी अगर मैं लकड़ी की बात करूँ तो आप सागवान की लकड़ी, शीशम की लकड़ी, यही दो लकड़ी मुझे काफ़ी ठीक लगती है और मैं ज़्यादा यूज़ भी करता हूँ। जैसे कि आप दरवाज़ा देख रहे हैं, ये सागवान की लकड़ी का ही दरवाज़ा रखा है, थोड़ा महंगा होता है लेकिन ड्यूरेबल रहता है, शाइनिंग फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिलती है जो बाकी दरवाज़ों में देखने को या window में नहीं मिलेगी। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, चैनल पर एक बार विजिट कर लेना, बहुत सारी वीडियो आपको मिलेंगी जो आपकी नॉलेज के लिए काफ़ी हेल्प करेंगी। तो thank you for watching video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।